जी नमस्कार। आज हम स्टार्ट करते हैं जो फर्स्ट लेसन है एट्थ क्लास का, जो कि NCERT की सीरीज चली हुई है, उसमें हम कर रहे हैं एट्थ क्लास। एट्थ क्लास है जो NCERT है वो एट्थ क्लास की चली हुई है और इसमें हम आज से शुरू कर रहे हैं civics. geography इससे पहले हम कर चुके हैं, आज हम civics स्टार्ट कर रहे हैं। civics का जो फर्स्ट लेसन है वो क्या बताता है? संविधान के बारे में, भारतीय संविधान उसके बारे में बताता है। जैसे हम कोई भी गेम खेलते हैं, फर्स्ट पेज में यही बताया है कि जब हम कोई गेम खेलते हैं तो उसके भी अपने रूल रेगुलेशन होते हैं कि किस प्रकार वो खेला जाता है। जैसे आप इसमें फुटबॉल का बता रखा है कि टच नहीं करना होता, कि हाथ को टच नहीं करना होता, अदरवाइज फाउल मान लिया जाता है। तो इसमें यही बताया है फिर आगे कि संविधान है क्या, आखिर संविधान है क्या। संविधान कई उद्देश्यों की पूर्ति करता है। पहला यह है दस्तावेज आदर्शों को सूत्रबद्ध करता है, जो आदर्श हैं उनको सूत्रबद्ध करता है, जिसके आधार पर नागरिक अपने देश को अपनी इच्छा और सपनों के अनुसार रच सकते हैं। तो मतलब संविधान का क्या डेफिनेशन आई कि एक सूत्रबद्ध करने का, आदर्शों को सूत्रबद्ध करने का एक डॉक्यूमेंट है, उसको क्या कहा जाता है? संविधान कहा जाता है। अब इस लेसन में जैसे नेपाल के बारे में एक ब्यौरा प्रस्तुत किया गया है कि नेपाल में कैसे लोकतंत्र की स्थापना हुई, कि सबसे पहले 1990 में जैसे लोकतंत्र की स्थापना हो जाती है, पर 2000 में क्या होता है, एक दूसरे राजा की जो माओवादी शासक है उसकी सरकार आती है और वो लोकतंत्र को भंग कर देता है। फिर 2005 तक ऐसे ही संघर्ष चलता है। 2006 में फिर से राजनीतिक संगठन बनाने का आग्रह किया जाता है और फिर 2008 में आकर <coughs> 2000 2008 में आकर ये दे रखा है कि 2008 में आकर फिर से नेपाल में लोकतंत्र की स्थापना होती है। कि दो उन्नीस सौ नब्बे में जो सफर शुरू हुआ था वो 2008 में आके पूरा होता है, ऐसा इसमें बताया गया है।
फिर नेक्स्ट में बताया कि भारतीय संविधान देश के सभी व्यक्तियों को समानता का अधिकार देता है। अब समानता का अधिकार देता है, जो इसमें ये वाली जो बात बताई गई है, ये आर्टिकल पंद्रह की बताई है, धर्म, नस्ल, जाति, लिंग और जन्म स्थान के आधार पर कि सभी सभी नागरिक समान हैं, वही बताया है इसमें। फिर संविधान के बारे में ये बताया है कि संविधान हमें क्या करने के लिए सलाह देता है, क्या करने के लिए रोकता है। संविधान हमें ऐसे फैसले लेने से भी रोकता है जिसमें वह बड़े सिद्धांतों को ठेस पहुँच सकती है, उन बड़े सिद्धांतों को ठेस पहुँच सकती है जिसमें देश की आस्था रखता है, जो देश में आस्था के प्रतीक है उनको भी। उदाहरण के तौर पर हो सकता है कि लोकतंत्र को मानने वाले अधिकांश लोग गंभीरता से महसूस करने लगे कि दलगत राजनीति यानी जो पार्टी जो पार्टी पॉलिटिक्स चलती है कि उस वो तो खराब हो चुकी है, वो खराब हो चुकी है तो ऐसा करने कि इन सभी चीज़ों को ठीक करने के लिए क्यों ना एक तानाशाह की स्थापना की जाए। तो ऐसी जो विचार भी आते हैं उनको भी जब हमारे देश में एक संविधान का निर्माण हो जाता है तो उन चीज़ों को से भी हमें मुक्ति मिलती है कि वो चीज़ें भी हमारे मन में नहीं आती। अब यहाँ बताया कि भारतीय संविधान के मुख्य जो लक्षण हैं वो क्या हैं, कि बताया कि जैसे बीसवीं शताब्दी शुरू हो गई थी तो विचार शुरू हो गए थे कि जब भी भी हम एक नए देश की जब जब ये अंग्रेज लोग जब भारत को छोड़कर चले जाएँगे तो एक ऐसे दस्तावेज की ज़रूरत होगी जिसके आधार पर हम अपने देश का शासन चलाएँ। तो उसके बारे में बताया कि संविधान के इन सभी सदस्यों के सामने एक बहुत बड़ी ज़िम्मेदारी थी। देश के कई, जैसे देश में समुदाय बहुत ज़्यादा है हमारे देश में। बताया जाता है कि जो दुनिया में लगभग छः धर्म माने जाते हैं, छः रिलीजन माने जाते हैं, वो हर एक रिलीजन इंडिया में वास करता है। एक थी, एक धर्म था या न ही एक जैसी संस्कृति थी। वैसे भी जब संविधान लिखा जाता था उस समय हमारा देश भारी उथल पुथल से गुजर रहा था, क्योंकि उस टाइम पे क्या हो रहा था, एक इंडिया देश बन रहा था और एक पाक देश बन रहा था, पाकिस्तान बन रहा था। तो ये भी एक उथल पुथल चली हुई थी कि दो देश भी बन रहे थे तो भविष्य मतलब दिखाई नहीं दे रहा था कि वो किधर जाए। जनता की सामाजिक आर्थिक स्थिति भी भयानक थी। संविधान सभा के सदस्यों के सामने ये सारे मुद्दे थे, बहुत सारे मुद्दे थे कि फिर सोचा कि किस तरह का संविधान बनाया जाए कि जिसमें क्या-क्या विशेषताएँ होनी चाहिए। उन लक्षणों के बारे में बताया है कि संघवाद, जिसको कहा जाता है फेडरलिज्म, फेडरलिज्म जो कहा जाता है, जिसको जिस, जिसको कहा जाता है संघवाद। संघवाद का मतलब होता है जब जो पावर है एक हाथ में ना होकर पावर का विकेंद्रीकरण कर दिया जाए, पावर को बांट दिया जाए, तो उसको क्या कहा जाता है? संघवाद। मतलब देश में एक से ज़्यादा स्तर पर सरकारों का होना, जैसे हमारे देश में होती है, पहले गाँव के स्तर पर होती है, फिर राज्य के स्तर पर होती है, फिर सेंटर में होती है। तो ऐसे जो पावर का पावर का डिसेंट्रलाइजेशन करना, पावर का विकेंद्रीयकरण करना या मतलब पावर को बांट देना क्या कहलाता है? संघवाद कहलाता है। इसमें संघवाद को स्पष्ट किया है। एक बुक है यहाँ पर, ये बुक का नाम मैं बताना चाह रही थी, ऑस्टिन की बुक है। ऑस्टिन की बुक है 1966 में लिखी गई है, the Indian constitution cornerstone stone of a nation, ये बुक लिखी गई है। फिर दूसरी विशेषता बताई है कि संसदीय शासन पद्धति है, जो हमारे देश में जो संविधान की जो पद्धति है तो क्या है, संसदीय शासन पद्धति है। सरकार के सभी स्तरों पर प्रतिनिधियों का चुनाव लोग खुद करते हैं। जैसे कि कक्षा सात में बताया है कि जैसे लोग वोट डालने जा रहे हैं, उसमें मैंने पढ़ा था कि वोट वोट डालने जा रहे हैं तो किस किस स्तर पर जैसे चुनाव होते हैं उसके बारे में पूरा बताया है कि वही है संसदीय शासन पद्धति कि जैसे हम एक स्तर से जब वोट डालकर और वो एक संसद की स्थापना करते हैं तो एक संसदीय शासन पद्धति है ये। फिर तीसरा है शक्तियों का बंटवारा। शक्तियों का बंटवारा से मतलब है संविधान के अनुसार सरकार के तीन जो अंग हैं, जिसमें कहा जाता है विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका, जो शक्तियाँ हैं वो तीनों इंडिपेंडेंट हैं एक दूसरे से। ऐसा नहीं है कि जैसे अब न्यायपालिका है, विधायिका और कार्यपालिका दोनों इसको न्यायपालिका का कंट्रोल कर लें और जैसे कोई भी जैसे उनके हक में जो फैसला देना है वो अपने हक में ले लें, तो ऐसा नहीं है। तो ये सारी चीज़ें कैसी हैं कि शक्तियों का बंटवारा हुआ है। तीसरा है, नहीं चौथा है जो मौलिक अधिकार हैं। मौलिक अधिकारों के बारे में बताया है कि मौलिक अधिकार दिए गए हैं हमारे जो संविधान में, और जो मौलिक अधिकार हैं उनको भीमराव अंबेडकर ने अंतरात्मा भी कहा है, और आर्टिकल जो बत्तीस है उसको संविधान की आत्मा कहा है, संविधान की आत्मा।
मौलिक अधिकार वाला खंड भारतीय संविधान की अंतरात्मा कहलाता है। मतलब सारा खंड तो अंतरात्मा कहलाता है। औपनिवेशिक शासन शासन ने राष्ट्रवादियों के दिमाग में राज्य के प्रति संदेह का भाव पैदा कर दिया था। इसलिए जो जो राष्ट्रवादी थे वो ये चाहते थे कि स्वतंत्र भारत में ऐसी सत्ता बने कि जो जो सत्ता करने वाले हैं वो अपनी सत्ता का दुरुपयोग ना कर सके। तो इस पर, इस प्रकार जो ये हैं शुरू में शुरू में सात दिए गए थे और अब ये छह हैं। समाज का अधिकार, समानता का अधिकार, स्वतंत्रता का अधिकार, शोषण के विरुद्ध अधिकार, धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार, सांस्कृतिक और शैक्षणिक अधिकार और संवैधानिक उपचार का अधिकार। ये छह मौलिक अधिकार जो हमारा संविधान हमें प्रदान करता है उनके बारे में बताया है। अच्छा, इनको है ना अच्छे से डिस्क्राइब जब हम एक एक आर्टिकल पढ़ेंगे तब करेंगे। अभी इनको बस कि ये आर्टिकल ऐसे यही बताया है कि कहाँ से कहाँ तक ये दिए गए हैं। फिर पांचवा है धर्मनिरपेक्षता। धर्मनिरपेक्षता का अर्थ होता है कि राज्य का अपना कोई धर्म नहीं होता। परंतु इसमें ये भी एक एग्जाम्पल दिया गया है, जैसे यूएस में है, यूएस में है उसमें भी धर्मनिरपेक्ष है, यूएस भी धर्मनिरपेक्ष है, पर उनकी धर्मनिरपेक्षता का अर्थ हमारी धर्मनिरपेक्षता से अलग है। क्योंकि अलग कैसे है? क्योंकि वहाँ पर जैसे आ, सरकार है वो बिल्कुल आ, कुछ भी उसके बीच में आ, जैसे जो दो धर्मों की लड़ाई है या कोई है उसमें हस्तक्षेप नहीं कर सकती। परंतु हमारे हमारा जो संविधान है वो हस्तक्षेप पॉजिटिवली हस्तक्षेप करने की सलाह देता है। यही हमारी धर्मनिरपेक्षता का और यूएस की धर्मनिरपेक्षता के उसमें अर्थ में भिन्न है। यहाँ पर हमारा फर्स्ट लेसन समाप्त होता है। जय हिंद, नमस्कार, थैंक्स फॉर वॉचिंग।